नमस्कार दोस्तों, Mamta ki rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ Veg Mayonnaise Sandwich और ये सैंडविच खाने में बहुत ही टेस्टी होता है और जब छोटी मोटी भूख लगी हो शाम के चाय के साथ या सुबह के नाश्ते में आप इस सैंडविच को बना के खा सकते हैं और इसे बनाना भी बहुत आसान है और मैंने आज इसे Garlic टेस्ट के साथ बनाया है। तो आप अगर Onion Garlic पसंद करते हैं तो आप इसमें ज़रूर डालें, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। नहीं तो इसके बिना भी आप इस सैंडविच को ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें रोज़ मेरी एक नई रेसिपी देखने के लिए। यहाँ पे देखिए फोर ब्रेड की स्लाइस मैंने ले ली है और ये वाइट ब्रेड है। आप चाहें तो इसके जगह पे मल्टीग्रेन ब्रेड या फिर ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। इसे एक साइड में रखते हैं और एक बाउल ले लेते हैं। इसमें डाल देते हैं बारीक कटी हुई प्याज। तो यहाँ पे मैंने बहुत बारीक कट करके प्याज ली है। मैं आज इस सैंडविच को Garlic और प्याज के साथ बना रही हूँ। आप इन दोनों चीज़ों को स्किप कर सकते हैं अगर आप नहीं पसंद करते हैं। इसके बाद बारीक कटी हुई शिमला मिर्च डाली है और यहाँ पे बारीक कटी हुई Cabbage डाली है, यानी पत्ता गोभी डाली है। आप शिमला मिर्च में रेड शिमला मिर्च या फिर येलो शिमला मिर्च भी ले सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने डाल दिया है बारीक कटा हुआ टमाटर और ये डाला है मैंने ग्रेट किया हुआ लहसुन। पाँच छः कलियाँ लहसुन की मैंने ग्रेट कर ली थी, उसे मैंने इसमें डाल दिया है। यहाँ पे मैंने डाला है हरी मिर्च और हरी मिर्च को मैंने बहुत बारीक कट कर लिया है और मैं हरी मिर्च थोड़ा कम डाल रही हूँ क्योंकि जो हम चटनी इसमें डालेंगे वो भी तीखी होगी, इसलिए हरी मिर्च थोड़ा कम ही डालें। आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी ले सकते हैं। उसके बाद बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है। हाफ टी स्पून मैंने Black pepper powder डाला है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ा सा नमक डालेंगे, नमक बहुत कम डालेंगे। इसके बाद हम डालेंगे mayonnaise. तो यहाँ पे देखिए मैंने भर के दो चम्मच mayonnaise डाला है और इसे मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद अगर कम लगेगी तो हम थोड़ा सा और ऐड करेंगे। तो इसे सबसे पहले मिक्स कर लेते हैं और ये सैंडविच फटाफट बन के तैयार हो जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप इस सैंडविच की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम सारे सैंडविच की जो स्टफिंग है उसे मिक्स कर लेते हैं और mayonnaise अभी हमें कम लग रही थी तो थोड़ा सा एक चम्मच और ले लिया है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे, बहुत ही अच्छा टेस्ट और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है अगर आप इस तरीके से सैंडविच को बनाते हैं तो। और यहाँ पे हमने मिक्स कर लिया है। अब इसे एक साइड में रख देते हैं और चलते हैं आगे के प्रोसेस में। अब ले लेंगे ब्रेड की स्लाइस और सबसे पहले इस पे हम अप्लाई करेंगे Butter. तो यहाँ पे हम Butter लगा लेते हैं सारे ब्रेड पे अच्छे से।
Butter लगाने के बाद मैंने यहाँ पे लिया है ये Green chutney, जो सैंडविच वाली चटनी होती है, ग्रीन पुदीने और धनिए की वो चटनी है, उसे ले लिया है। इस चटनी को जब भी आप सैंडविच के लिए बनाएं तो चटनी थोड़ी सी गाढ़ी बनाएं, पतली चटनी इसमें सही नहीं रहती है। और यहाँ पे देखिए चटनी लगाने के बाद मैंने लगा दिया है इस पर ये स्टफिंग, जो बहुत सारे वेजिटेबल और mayonnaise के साथ बनी हुई है, तो बहुत हेल्दी भी है। उसके बाद हम दूसरी स्लाइस लेंगे और उस पर फिर से लगाएंगे थोड़ा सा Butter और उसके ऊपर से लगाएंगे थोड़ी सी ग्रीन वाली चटनी। बस ये Bread slice उस पर रख देंगे इस तरीके से। और देखिए एक सैंडविच हमारा तैयार है। इसी प्रोसेस से मैंने दोनों सैंडविच तैयार कर लिया है। और अब चलते हैं सैंडविच को सेक लेते हैं। तो यहाँ पे दूसरा सैंडविच भी हम तैयार कर लेते हैं। ये देखिए चटनी लगा दी है और इसके बाद यहाँ पे इसे लगा देंगे, थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। और यहाँ पे रख लिया है मैंने तवा। और उससे पहले देखिए यहाँ पे जो हमारी स्टफिंग बच जाती है इसे हम फ्रिज में दो से तीन दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं और जब मन करे सैंडविच बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए तवा हमारा गर्म हो चुका है, तो अब सेक लेते हैं इस Bread sandwich को। मैंने यहाँ पे एक साइड में लगा दिया है ऊपर से Butter और जो Butter की साइड है उसे तवे पे इस तरीके से नीचे करके रखेंगे। बस एक हमने रख दिया है यहाँ पे, दूसरा भी सेम प्रोसेस से करते हुए रख देंगे यहाँ पे। ये देखिए ऐसे। और फिर ऊपर के साइड में भी हम हल्का सा Butter लगा देंगे। ये देखिए Butter लगाने से बहुत ही अच्छा कलर भी आएगा और बहुत अच्छी सैंडविच सिक के तैयार भी होगी। ये देखिए इसे पलट देते हैं और आप देख पा रहे होंगे कितना अच्छा कलर आया है सैंडविच का। और आप इस समय गैस की फ्लेम को मीडियम पे ही रखें। अब इसे उतार लेते हैं प्लेट में। और यहाँ पे हमारा सैंडविच हो गया है तैयार, तो मैं इसे कट कर लेती हूँ और बहुत ही क्रिस्पी सिक के तैयार हुआ है। अगर आप मीडियम फ्लेम पे सेकते हैं तो बहुत ही अच्छा सैंडविच सेकता है। तो ये देखिए बहुत अच्छे से मैंने इस यहाँ पे स्टफिंग भी भरी हुई है। तो गर्मा गर्म चाय के साथ सैंडविच बहुत ही अच्छा लगेगा। मेरी mayonnaise सैंडविच की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।